हेलो मेरे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है Ministry of Women and Child Development के अंदर हर मंथ एक internship निकल के आती है जो सिर्फ लड़कियों के लिए होती है और इस internship में कोई भी अप्लाई कर सकता है और चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो, चाहे आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, तो कोई भी लड़की अगर कोई भी कोर्स कर रही है तो वो इस internship में अप्लाई कर सकती है। Internship में आपको दिल्ली में रहने के लिए हॉस्टल भी दिया जाता है और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ भी दिया जाता है पर मंथ, और आपको आने जाने का खर्चा भी इसी internship के द्वारा दिया जाता है और लास्ट में एक आपको सर्टिफिकेट भी मिलता है। तो मैंने पिछले मंथ इस internship के ऊपर वीडियो बनाई थी, तो वो वीडियो मैंने बनाई थी फरवरी और मार्च बैच के लिए, क्योंकि ये internship हर महीने निकल के आती है। तो आपने अगर अप्लाई किया था फरवरी और मार्च बैच के लिए तो उसका रिजल्ट आ चुका है और आप जाके उसको देख सकते हैं कि किन-किन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, तो आपको कुछ करना नहीं है, आपको ऑफिशियल WEBSITE पे आना है, Ministry of Women and Child Development के, ये देख लीजिए आप। यहाँ पे जब आप आएंगे तो इसके ऊपर जैसे आप यहाँ पे आएंगे तो देखिए यहाँ पे एक आपको लेफ्ट कॉर्नर में एक होम पेज दिखेगा आपको। इसी होम पेज पे आप क्लिक करेंगे तो आप जैसे ही नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा व्हाट्स न्यू का सेक्शन दिखेगा आपको, देख लीजिए यहाँ पे आपको व्हाट्स न्यू का सेक्शन दिखेगा। उसी के नीचे ये लिखा हुआ है recommended candidate for internship program of February and March batch. तो जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है फरवरी और मार्च बैच के लिए, उन बच्चों के नाम यहाँ पे पीडीएफ में आपको मिल जाएंगे। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करके फिर यहाँ पे आ जाएगा लिस्ट ऑफ रिकमेंडेड कैंडिडेट्स, फिर इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, ये पीडीएफ आपको डाउनलोड होके मिल जाएगी। तो ये वो बच्चे हैं जिनका फरवरी और मार्च बैच के लिए सिलेक्शन हो गया है और वो अब internship को ज्वाइन कर सकते हैं। उनको रिस्पेक्टिव मेल भी आ गया होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, सारी चीजों का उनके पास मेल पहुंच गया है। तो ये देख लीजिए, ये, अ, बीस लड़कियां हैं जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है, तो आप देख सकते हैं, अ, यहाँ पे अलग-अलग सबके नाम हैं। तो फिर अब बस यही था, ये internship हर महीने निकल के आती है, अभी कुछ दिनों में फिर आ जाएगी। तो अगर आप ये internship करना चाहती हैं तो आप इसमें जरूर अप्लाई कर सकती हैं। हर मंथ आती है ये internship और आप कोई भी कोर्स कर रही हो आप अप्लाई कर सकती हैं। एलिजिबिलिटी सिर्फ यही है कि आपको कोई ना कोई कोर्स करते हुए होना चाहिए। तो अगर आपने नहीं अप्लाई किया तो आप नेक्स्ट मंथ ही अप्लाई कर सकते हैं फरवरी में, और जिन लोगों का हो गया है वो internship को ज्वाइन कर सकते हैं।